हेलो एवरीवन वेलकम टू मा यूटूब चैनल आज हम इस वीडियो में क्लास 11 का चैप्टर नंबर 4 में सरुकुलर्ण मोशन यानी वर्तिय गती के बारे में समझेंगे और वर्तिय गती के अंतरगत आने वाले विभिन बिंदू के बारे में चर्चा करेंगे दैनिक जीवन में वर्तिय गती समंदित बहुत से उधारण हमारे सामने आते हैं हमने इससे पहले सर रेका में गती के बारे में पड़ा था जिसमें कोई भी वस्तु जो है एक सीदी रेका में चलती है वर्तिय गती के अंतरगत जो वस्तू होती है वो एक वर्त के रूप में गती करती है जैसे देनिक जीविन के अंतरगत आपने देखें अपने एक दागे से किसी पत्थर को बांद कर उपर के और गुमाते हैं तो उसकी जो गती है वो वर्तिय गती कहलाती है अन्य उदारण की रूप में जैसे पंके के जो ब्लेड होती है उनकी गती को अगर देखते हैं तो वो भी एक वर्ताकार रूप में गती करती है तो ऐसे बहुत से उदारण है जिसमें अपने वर्तिय गती को समझ सकते हैं तो वर्तिय गती की प्रिभासा है, जब कोई वस्तु वर्ताकार पत में गती करती है, तो उसकी गती को क्या घा जाता है वर्तिय गती, यानि वर्त के रूम में वर्ताकार पत पर वस्तु गती करती है, तो वह वर्तिय गती कहलाती है, और जब वस तू एक समान चाल से वर्ताकार पत्थ में गती करें यानि जब उसकी चाल एक जिस यो गुमते वे तब उसकी गती को कहा जाता है एक समान वर्तिय गती वर्तिय गती को धान जैसे पंकिकी बलेट की गती वर्तिया गति को अपने चित्र में इस प्रकार समझ सकते हैं जैसे एक वर्त है और ये इसका के अंदर सी और तिर्जा इसकी कैपिटल ला रहे हैं तो कोई वस्तू या कोई बिन्दू वी वेक से इस वर्था कारपत में गती कर रही है अब इसमें अपने इन विविन बिन्दूंपर बात करें तो जो वेक की दिशा है वो इस वर्थ के सपर्षरिका के अनुदिस कीची गई सपर्षरिका द्वारा प्रतिसski जाती यहीं इस वर्थ वर्थ की बिन्दूपर अपने सपर्षरिका कीसते तो वैं व्यक के दिशा को बताती है तो व्यक कि दिशा वर्ताकार गती में परते एक चंड पर बदलती रहती है तो जब वेग बदलेगा तो उसमें क्या उत्पन होता है तोरण यानि अपने पड़ा है वेग में परिवर्तन तोरण को उत्पन करता है और तरण में हमने देखाता है जए वेग का परिमान बदल रहा हो या वेग के दिसा बदलती हो तब हमेश्या क्या उत्पन होता है? तबरण उत्पन होता है वर्ताकार गती से समंदित कुछ परिबासाएं जैसे कोण ये दूरी क्या वती है? हम किसी वस्तू की वती पर विचार करते हैं माल लेते हैं प्रारम में ये बिन्दू A पर था ये पॉइंट A माल लेते हैं इस पॉइंट पर कोई वस्तू थी और कुछ समय बाद वैप पॉइंट B पर पहुंच जाती है अब इसमें दो परकार के परिवर्तन अपने देखेंगे एक तो इसके अंदर जो कोण है इसका वो बदल रहा है प्रारम में यहाँ परता 0 डिगरी और जैसे ये गती करती है वर्तागर पत में इसके अंतरगत जो यह गती करता है उस दूरी कर्प में माल लेते हैं डेल्टा एस और इसकी तिर्जा आ रहे हैं और के अंदर इसका सी है अब कोण यह दूरी क्या होती है वर्तिय गती करते हुए कण के कोण में जितना परिवर्तन होता है यानि जो वर्तिय गती है इसमने कोन में परिवर्तन होता है क्योंकि यह वर्तागार एक गेरे किरुप में जो धक्र लगता है तो प्रते यह देखेंगे का मान पहले से बदलता रहता है और जब यह अपने प्राइरंबिक स्थिति पर आ जाते है तब अपने कहते हैं कितना कौन चलाई है 360 तो जैसे जैसे वर्तियबत में पस्तुगती करती है वैसे वैसे उसके कौन में परवर्तन होता है और उसी को अपने कहते हैं उसकी कौन ये दूरी यानि दूरी है कौन के साथ परवर्तन में इसलिए कौन ये दूरी इसको डेल्टा ठिट्टा से प्रदासित के अजास जाता है और इसका मात्रक रेडियन होता है अब कोण ये दूरी से बना कोण ये वेग हमने वेग में पढ़ा था वी विस्तापन में प्रिवर्तन समय के साथ जो होता है वेग बेलाता है लेकिन यहाँ पर कोण ये दूरी में प्रिवर्तन समय के साथ अगर होता है तो इसकी दर को क्या कहा जाता है कोण ये वेग यानि कोण ये दूरी में समय के साथ प्रिवर्तन की दर को कोण ये वेग कहा जाता है इसे उमे का द्वारा पर्दर्शित किया जाता है इसका मात्रक रेडियन परती सेकेंड होता है इसका फॉर्मुला क्या होगा उमे का बराबर डेल्टा थिटा बटे डेल्टा टी यानि कोण में प्रिवर्तन परता समय में प्रिवर्तन पहले टीव राबर जीरो था पिर टीव राबर को टी ठाइम पर था तो समय में प्रिवर्टन कोणे दूरी में जब होता है तो कोणे वेक कहलाता है आज स्व 23 बदा यादा दूसरा इसमे रेखिक्चाल रेखिक्चाल जो है वस्तु जब गति कर रही है वर्थाकार पत्थ में तुसब पत्थ के अंदुरूप अपने इसको परिवासित करते हैं देलटा टी समय में कन दुवारा चली गई दूरीए अगर डेलटा एस हो अब डेलटा आज से दूरिये जिस पत पर हेए चलता है डेलटा ठिटा क्या है कोण में कितना परिवर्थ न समझते और जो कोण यह दूरी है उसके कोण से समझते तो अपने पता है चाल का सुत्र क्या होता है दूरी बटा समय तो यहां पर दूरी डेल्टा-S यह जिस पत्त पर वैचन रहे हैं यह एक परकार से इसको चाप बोल सकते हैं अपने इतना चाप चला एसे बी तक और बटे समय डेल्टा-T अब हम जानते हैं कौन चाप और तिरिजा कि मती क्या समझ होता है कौन बराबर अपने पास होता है चाप बटे तिरजा यहीं यह जो कोण है इस कमान किसके बराबर होता है उसके सामने वाड़ा जो चाप है और बटे मिंदो तो इस चितर के लिए कोण है ड टीर्टाइस अपने लिख सकते हैं है कि तो बीकम मान डीटाइस बटेड़ टी और डील्टाइस खमान और डील्टाइस अगर इस लटेकश कमान है यहां रख देंगे तो यह बनेगा व ब्राबर अधिडिटा कोटा डेल्टा टी और हमें पता है डेल्टा मी परहाबर कमानम है तो एक रेखेकशाल कमान यह भी अपने उंसने यहां मेगा अब इसमें तो तो इसे अभी केंद्र त्वरण के साथ तो किसी आर्ट दिरसाअ वाले वर्तिय पत्त के अन्युदिस वी चाल से गतिमान वस्तु में उत्पन तवर्ण जिसकी दिशा से दयव वर्थ के केंदर की ओरो उसे अभी केंदरिये तवर्ण कहते हैं यानि इस त्वरण्ञ की दिशा जो होती है वर्थ के कैंदर की ओर होती है किसी भी बिन्दु पर इसकी अपने दिशा देखते हैं तो हमेश ही जो अभी कैंद्ञ पाप्रन केंदर की ओर पराप्त होता है कि अंग्रेजी में इसनकी पिल फॉर्श कहते हैं जो क्या ग्रीक बहसा का समय और इसका मतलूब क्या आता है केंदर अभी मुख यानि ये साथ तोरण जो केंदर नुक हो अभी कैंद्र का जाता है इसका फोर्मला है AC यानि C force centripetal force V square बटे R अगर V का मान R omega है तो AC का मान इस प्रकार परवर्थत भी कर सकते है R omega square बटे R R से हरकेंस लोकर AC का मान R omega square यानि omega के रूप में भी लिखा जा सकते है ये रेकिट चाल के रूप में अब आवर्थकाल क्या होते है वर्थ का एक चक्कर लगाने में वस्तू को जितना समय लगता है उसे क्या आवर्थकाल यानि ये वर्थी अगति कर रहा है पूरा एक चक्कर लगाने में जितना टाइम लगता है वो आवर्थकाल कहलाता है इसे capital T द्वारा परदसित क्या जाता है अगर एक चक्र में वस्तु द्वारत्य दूरी इस चितर में क्या होगी S ब्राबर 2PiR डेल्टास तो इसका एक भाग है अगर पूरा एक चक्र अपने ले S जो दूरी हो क्या होगी प्रिद्य होगी वर्त की तो उसका मान कितना होद है 2PiR और एक चाल अगर अपने यहां से लिखें तो V ब्राबर 2PiR बटे T तोगे अभी हमने पड़ा एक चाल जो है V ब्राबर डेल्टास बटे डेल्टा T लेकिन पूरे चक्र के लिए जो दूरी है वो 2PiR और पूरे चक्र के लिए समय जो है तो पूरे चक्र के लिए जो रेकिक चाल है वो V ब्राबर 2PiR बटे टी अपने पास प्राप्त होगी अब आवर्ती किसे कहते हैं एक सेकंड में वस्तू जितने चक्र लगाती है उसे क्या कहा जाता है वस्तू की आवर्ती और इसे न्यू द्वारा प्रदस्त किया जाता है इसका मातरक परती सेकंड होता है और इसका फॉर्मूल होता है न्यू बराबर 1 by T यनि यह आवर्त काल के व्यूत क्रुमानुपाती होता है तो रेकिक चाल का यह जो सुतर है V बराबर 2PiR by T यहां से अपने 1 by T कमान न्यू भी रख सकते हैं तो V का जो फॉर्मूला है वो 2PiR न्यू बन जाता है और उमेगा के लिए अगर लिक न चाहिए तो उमेगा अबराबर धिटा बटे T तो अपने पास यह उमेगा कोण यह जोरे किक्चाल है और कोण का चाहब के साथ समन्द यह अपने पास अभिकेंद्रे तवर्ण यह अपने पास राप्तो आवर्ती का यह पूरा एक चक्कर में दूरी तो इन सुत्रों को अपने आपस में इंटर रिलेट कर सकते हैं जैसे उमेगा बराबर डेल्टा ठीटा बटे डेल्टा टी और डेल्टा ठीटा का जो मान था डेल्टा इस बटे आर यहां से अपने मान गया था वी बराबर आर उमेगा अब जो उमेगा है उसका मान जो अपने उपराप्त होगा वी बटे आर इस फॉर्मिले से अपने उमेगा का मान निकाले तो यह आर कहां सला देगा इसके बटे में अब इस वी का मान रिक जाल है उसका मान होता है एस बटे टी पुरे चक्र के लिए और एस का मान होता है टू पाई यार आर से यार यहां पर कैंसल हो जाएगा तो उमेगा का जो एक सुत्तर बनेगा टू पाई बाई बाई टी इसका बहुत अपने उप्योग करेंगे और एक बटा टी को अपने न्यू रख सकते हैं तो यह टू पाई न्यू के रूप में भी लिखा जा सकता है यह उमेगा का मान टू पाई बाई टी भी लिखा जा सकता है टू पाई बाई न्यू लिखा जा सकता है जिस प्रकार से परस्न में अपने को पूछा जाता है उस प् बोगसेंस अपने को विकामाण न्यू आप राप्तर रख होगा और अभी के अंदर तरह उर्मुला है घ्र पर उसे समंद्रीं कुछ फो्र्मुलीं जिनको उपयो हो जो एक्जंपल से उनको अलकर्ने में किया जता है तो एक्जाम्पल 4.10 NCRT बुक्स में से कोई खीड़ा वर्तिय खांचे में जिसकी तिर्जा 12 सेंटिमेटर है में फस गया है वे खांचे के अनुदीज स्थिर चाल से चलता है और 100 सेकंड में 7 चकर लगा देता है तो अपने उग्याद करने कौन ये चाल और रेकिक चाल और तुरन का परिमान कितना होगा यह अपने को बताने तो यह डाइग्रम बना लेते हैं इसका दो तिर्जा 12 सेंटिमेटर अपने को दी विए वर्तागार पत में गती कर रहा है तो यहां से अपने को तिर्जा कितना और का मांगिया 12 सेंटिमेटर और एक दिंस सो शेकर में कितने चक्कल लगाता है यह अपनी पराप्त होगा ऑनी परती सेकंड जो सबीद युषकाल्य जएंची कारेंगे तो आवर्त काथ होता है ती का माइन अपनीको सोके साथ प्रफ्त होगा यह साथ बटे सो है यह प्रति सेकंड चक्कर की संक्य है प्रति सेकंड चक्कर अपने को किसे कहते हैं आवर्ति को और आवर्ति का व्यूत करम आवर्तकाल अब अब अपने को ग्यात करने कोण यह चाल तो उमेगा का सुत्तर टू पाई बाई टी अब यह साथ उपर मैंने लिखती है इसको हल करेंगे आप दो गुणा 3.14 पाई कमा रख देंगे तो साथ बटे सो यह अपने उप्राप्त होगा पॉइंट चार चार रेडियन पर सेकेंड तूसरा रेकिक चाल इसका फॉर्मुला है वी ब्राबर और उमेगा तो और कमान अपने पास 12 ओर उमेगा का पॉइंट 44 %には 6 कमान निकालेंगे तो पास.3 संटीमीटर इसकेंड क्योंकि अपने उतिरजा संटिमेटर में दी है और अभी के अंद्रों कमान निकालेंगे तो एसी ब्राबर आर उमेगा स्केर तो आर गामान बारा और उमेगा स्केर है तो दो बार लिख देंगे इसको अल करने पर प्राप्त होगा दो पॉइंट तीन बिटर परती सेकंड स्केर तो इस प्रकार अन्य एक्जाम्पल भी अपनी इन फॉर्मिले के साहता से कर सकते हैं तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जुरूर करें और अन्य इस प्रकार की रिलेटड वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू